हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, चाहे आप class 10 के छात्र हों चाहे 12 के छात्र हों, 16 फरवरी को आप सभी का हिंदी का पेपर है। तो आप हिंदी के पेपर देने जा रहे हैं तो परीक्षा कक्ष में किन बातों का ध्यान देना है आपको उसके बारे में बताएंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप कॉपी देख सकते हैं, ये कॉपी है, कॉपी पे आपको बत-, समझाएंगे कैसे लिखना है। फिर इसके बाद आपके सामने प्रश्न पत्र है, इसमें आपके हिंदी का पेपर, इसमें आपको समझाएंगे कि आपको एग्ज़ाम के हाल के समय में क्या करना है। देखिए, यहाँ पे परीक्षा कक्ष में ध्यान देने योग्य जो पॉइंट है उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। फ्रेंड्स, जितना आपको पढ़ना ज़रूरी है उतना ही आपको ये भी जानना ज़रूरी है कि आपको पेपर कैसे लिखना है और एग्ज़ाम हॉल में आपको किन बातों का ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फ्रेंड्स, यदि आप इन बातों को नहीं जानते हैं तो आप पढ़ने में तो बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन आप एग्ज़ाम हॉल में कुछ गलतियां करते हैं जिसकी वजह से आपके नंबर बहुत कम हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, जो गलतियां सभी स्टूडेंट करते हैं उन्हीं गलतियों के बारे में यहाँ पे आपको बताएंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे पहला पॉइंट आपका है कि परीक्षा देते समय सर्वप्रथम प्रश्न पत्र को ध्यानपूर्वक पढ़ें। तो फ्रेंड्स, आपके सामने जो प्रश्न पत्र मिलेगा, प्रश्न पत्र, उसको ध्यान से पढ़ें। देखिए फ्रेंड्स, प्रश्न पत्र आपको इसी प्रकार से मिलेगा। इसमें आपको क्या रहेगा, 15 मिनट का आपको समय मिलेगा। तो 15 मिनट तक फ्रेंड्स जितने भी प्रश्न रहेंगे इस प्रकार से, ठीक है, देख लीजिए सभी प्रश्न हिंदी के जितने भी प्रश्न रहेंगे इस सभी प्रश्नों को आप ध्यानपूर्वक एक बार सभी पढ़, सभी को पढ़ लीजिएगा, ठीक है। देख लीजिए 2023 का मॉडल पेपर है, इसको आप ध्यान से पूरा एक बार पूरा प्रश्न स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक आप देख लीजिए, पूरा लास्ट तक जितने भी प्रश्न रहेंगे एक बार ध्यान से आपको पढ़ना है, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है फ्रेंड्स कि परीक्षा में प्रश्नों को खंडवार हल करना है। अब देखिए फ्रेंड्स, प्रश्नों को खंडवार हल करने का मतलब क्या हुआ कि आपका जो प्रश्न पत्र है, देखिए यहाँ पे तो आपका दो खंड में रहेगा, ठीक है। खंड अ में जो रहेगा आपको बहुविकल्पीय प्रश्न रहेगा। देखिए खंड अ में जो होगा बहुविकल्पीय बीस प्रश्न होगा। फिर इसके बाद आपका क्या होगा कि यहाँ पे देख सकते हैं आप, फिर इसके बाद खंड ब में होगा लिखित प्रश्न होगा आपका, दिखाते हैं लिखित कैसा होगा आपका। देखिए खंड ब में वर्णनात्मक प्रश्न रहेगा, लिखित रहेगा, 50 नंबर का रहेगा, इस प्रकार से पूछेगा। तो इस प्रकार से सभी प्रश्नों को खंडवार हल करना है। दूसरे नंबर पे आपका है कि उत्तर पुस्तिका को सुंदर एवं स्पष्ट लिखना है। देखिए आपको कॉपी दिखा दे, बोर्ड के टॉपर का कॉपी है फ्रेंड्स, आप इसको देख सकते हैं कि टॉपर ने किस प्रकार से निबंध लिखा था। एक निबंध की कॉपी आपको दिखा देते हैं, देख लीजिए पूरा निबंध की कॉपी इस तरह, देखिए कितना साफ सुथरा लिखा है। इसी प्रकार से आपको बोर्ड के एग्जाम में कॉपी को लिखना है, ठीक है। यदि आप इस प्रकार से लिखते हैं तो आपका एक नंबर भी बोर्ड के एग्जाम में नहीं कटेगा। देख लीजिए फ्रेंड्स कितना साफ सुथरा टॉपर ने लिखा था।
ये टॉपर की कॉपी है, देख लीजिए फ्रेंड्स। तो इस प्रकार से आपको साफ सुथरा एवं सुस्पष्ट रूप से कॉपी को लिखना है। अगले नंबर पे है कि आपको क्या करना है कि काला पेन या काला स्केच का प्रयोग करना है। देखिए फ्रेंड्स, ये काला पेन है, आप काला पेन ले जा सकते हैं, ठीक है। ये भी काला है, दो काला पेन ले लीजिएगा और दो ब्लू पेन ले लीजिएगा। देखिए ये आपके सामने ब्लू पेन है, दो ब्लू पेन ले लीजिएगा, या स्केच से हेडिंग डालते हैं तो स्केच साथ में ले लीजिएगा। तो इस पॉइंट को आप क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अगला पॉइंट है आपका कि सर्वप्रथम सरल प्रश्नों को आपको क्या करना है फ्रेंड्स, हल करना है। जो आपको पहले इसीलिए बोले हैं कि सभी प्रश्नों को आप पूरा पढ़ लीजिए। जो प्रश्न आपको सिंपल लगता है तो सबसे पहले उसी प्रश्न को आप हल कीजिएगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, आपको प्रश्न पत्र पर बताते हैं कि आपको करना क्या है। जैसे फ्रेंड्स ये पहला प्रश्न है, इस प्रश्न को आप पढ़ें, हमको ये इसका आंसर नहीं आ रहा है तो आप क्या करेंगे, इस प्रश्न को छोड़ देंगे। हमको पता चला कि दूसरा प्रश्न पढ़े, हमको इसका आंसर भी नहीं पता है तो इसको भी छोड़ देंगे, ठीक है। अब हमको पता चल रहा है कि हमको छठवां नंबर का देखिए प्रश्न यहाँ पे छठवां नंबर का आंसर हमको पता है कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद या जयशंकर प्रसाद या आचार्य रामचंद्र शुक्ल, इसमें से किसी, जैसे मान लीजिए हमको डॉक्टर रामचंद्र प्रसाद का जीवन परिचय याद है तो सबसे पहले पेज पे आपको क्या करना है कि छठवें नंबर का ही आंसर लिखना है। इस बात को आपको ध्यान देना है, ठीक है। जो बता रहे हैं इन चीज़ों को आप जरूर ध्यान दें। तो पहले पहला पेज पे क्या करना है, उत्तर पुस्तिका के पहला पेज पे आपको सबसे पहले इसी का आंसर देना है, ठीक है। तो पहले छठवां आ रहा है तो छठवां नंबर का ही पहले पेज पे आंसर दीजिएगा, ठीक है। टॉपर इसी प्रकार से करते हैं, तो इसी प्रकार से यदि आप करते हैं तो आपका पेपर में सत्तर नंबर का पेपर है तो सत्तर में अड़सठ नंबर एकदम आराम से आ जाएगा, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान दीजिए। चलिए अगले बात, अगला पॉइंट क्या है आपका, उसके बाद सरल प्रश्न करने के बाद उसके बाद आपके पास समय बचता है तो कठिन प्रश्न जो है उसको हल करते हैं। लास्ट में क्या करेंगे, कठिन प्रश्नों को हल करेंगे। फिर उसके बाद क्या करना है, समय का ध्यान रख। अब जो आपको प्रश्न पत्र हल करना है तो तीन घंटा में हल करना है। कितने घंटा में, तीन घंटा में हल करना है। अब तीन घंटा का आपको समय का ध्यान देते हुए सभी प्रश्नों को हल करना है, ठीक है। तीन घंटा में सभी प्रश्नों करना है तो आपको ध्यान देना है। तो देखिए समय का ध्यान रखते हुए प्रश्न पत्र को हल करना है, ठीक है, इस बात का आपको ध्यान देना है। फिर इसके बाद क्या है कि सभी का उत्तर लिखने, कॉपी में सभी का उत्तर लिख लिए। फिर लिखने के बाद आप उत्तर पुस्तिका में उसका आंसर मिला लीजिए सभी का कि हमने सभी प्रश्नों का आंसर दे लिए हैं या नहीं दिए हैं। यदि किसी का छूटा रहेगा तो आप उसका आंसर उत्तर पुस्तिका में लिख सकते हैं। आवश्यकता के अनुसार आप एग्जाम हॉल में बी कॉपी भी, अ और ब होता है ना, अ कॉपी पहले मिलता है, उसके बाद आपको आवश्यकता पड़ता है तो ब कॉपी भी ले सकते हैं, आवश्यकता पड़ेगा तो स कॉपी भी ले सकते हैं। तो इस प्रकार जितने कॉपी की आवश्यकता पड़ेगी आपको एग्जाम हॉल में कॉपी मिलेगा, ठीक है। तो आप जितने कॉपी भी लिखना चाहें लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको एग्ज़ाम हॉल में जितने भी पॉइंट बताएं आप इन सभी पॉइंटों का ध्यान दीजिएगा, ठीक है। यदि इन सभी पॉइंटों का ध्यान नहीं देते हैं, आप जल्दीबाजी करते हैं, तो आपसे निश्चित प्रश्न पत्र का आंसर छूट जाएगा। आप बहुत भद्दा लिखेंगे, जिसके वजह से आपका नंबर बहुत कम हो जाएगा। तो जितने बताएं कि सबसे पहले प्रश्न पत्र को पढ़ें, फिर उसके बाद प्रश्नों को खंडवार हल करें, सुंदर लिखें, स्पष्ट लिखें, सरल प्रश्नों को पहले हल करें, नीला पेन और काला पेन का ही प्रयोग करें आप। फिर उसके बाद कठिन प्रश्नों को हल करें, फिर समय का ध्यान रखते हुए प्रश्न पत्र को हल करें, ठीक है। और उसके बाद उत्तर पुस्तिका को लास्ट में आप मिला लें कि सभी प्रश्न का आंसर आपने हल किया है कि नहीं किया है। तो जितने पॉइंट बताएं फ्रेंड्स, इन पॉइंटों का आप जरूर ध्यान दीजिएगा। यदि इसमें से एक भी पॉइंट आप मिस्टेक करते हैं तो आप एग्जाम हॉल में बहुत कम नंबर आपके मिलेंगे, ठीक है। तो टॉपर जो काम करते हैं वो आपको बता दिए, इन सभी पॉइंटों का आप ज़रूर ध्यान दें। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।